हेलो फ्रेंड हाई गुड आफ्टरनून और वेलकम बैक टू माई चैनल और फ्रेंड कैसे हैं आप सब उम्मीद करते हूं कि आप लोग अच्छे होंगे मस्त होंगे सब को मैं अभी कुछ ससौपिंग कि हों अनलाइन और कुछ ऑस्लैन कि हूं तो मैं आप लोगों के साथ सेयर कर रहे हैं दिखार करें आप लोगों को की मैं वाद अनलाइन भी अलाइन ले हूं मिसु से तो देखिये मैं दिखाती हो आप लोगों को और फ्रेंड ये देखिए ये इतना कुछ टॉपिंग हुआ है मेरा और मैं दिखाती हूं सबको तो फ्रेंड सबसे पहले मैं ये दिखाती हूं तो मैंने ये सारी लिया है मिसु से लिया है और इसका बहुत ही बहुत सस्ता सारी है ये तो मुझे इसका बहुत प्यार लगा ये मार्केट में ब़ी यही प्राइस में मिलता है और मुझे इसका कलर बहुत प्यार है यजलो ग्रियन मुझे मैं ये या ले ली तो यह सारी मैं ली हूँ मिसू से और सेकेंड मैं मिसू से ली हूँ यह कुर्ती यह कुर्ती ली हूँ पैसा है यह फ्रॉक बना हुआ है फ्रॉक वाला कुर्ती है यह देखें यह है मैं मिसूसे ली हूँ और अजा मुसू में वाला है यह वाला जो कि मैं दो बेहन के लिए और इक कर नेज़िए और ये थीसरा मैं ली हूँ खुद के लिए मेरा लेने का मन कर रहा था तो मैं ले ली और देखें यह है कि यह ले ली हूँ भी हूँ और तो यह तीन चीज मेरा है मीफू का और आफ लाइन जो मैं ली हूँ मार्केट से वह मैं दिखाती हूँ मार्केट से मैं गई थी ऐसे ही मैं कुछ सॉपिंग करने के लिए नहीं गई थी मैं अपनी ननत के साथ गई थी तो मुझे यह हाइनिक बहुत अच्छा लगा इस तो यह देखें यह हाइनिक मैं ले ली हूं एक और यह न बहुत पतला कपरह तो आशानी इसे छंडी चला जाएगा बस आप ऐसे पहन सकते हो तीशे टाइप पहन सकते हो लेकिन इससे ठंडी जाने वाला नहीं है बहुत पतला है यह बट है बहुत सॉफ्ट है अग्दम तो यह मैं हाइनेक ली हूँ और अभी ठंडी के लिए यह हाइनेक और यह इस्टॉल यह मैं गली में ही आया था स्टॉल तो मैं ली ठंडी के लिए यह दो चीज़ लहें और यह मैं खुर्टी का कप्रा लाई थे हैं अप लोगों को साये में बताए थे तो फिर यह 2 खुर्थी वाली हूँ और मैं आप image लोगों को दिखा रही अच्छा कप्रा है ग्लेज कॉटन का कप्रा है बहुत ही सॉफ्ट इतना सॉफ्ट है एक दम बहुत को सुरत लगता है और कलर भी आप लोग देख सकते कि कितना को सुरत लग रहा है तो मुझे कलर भी बहुत अच्छा लगा था इसलिए मैं ले ली थी और देखिए बहुत को और यह कुर्ती का कप्रा मैं ली हूं इसके लाइनिंग गोटा पट्टी लगा है और देखिए बहुत खुप्सूरत लग रहा है और आप लोग भी देख सकते हैं कि बहुत खुप्सूरत यह भी कुर्ती तो यह सब मैं अपने बगण से लोकल मार्केट से लिए हूं अब और और मार्केट ले थी तो मैं मेरे पास प्लीप नहीं था तो वह प्लीप ले ली और एक यह बैंद ले ली जो कि मुझे अच्छा लगा तो मैं ले ली और और फ्रेंड एक यह लाक मेका कॉल्ड क्रीम ले के अभी धंडे में सही रहेगा जो कि मैं यूज कर रहा हूं तो दो तीन दिन हो गया में यह अब ऐसक पर लो और प्रत कि मैं UX के लिए तो Be कर देखेंने दिन हैं पर जो कि मैं यूज कर रहे हो तो यह लेकिन फ्र लगा कि नहीं आप लोग कमेंट करते हैं तो फिर चाने भावी के पास गाई तो मेरी भावी भी दी है है वह दिखाओंगी मैं दिखाओंगी आप लोगों को कि मेरी भावी क्या-क्या दी हैं तोяв बेखे फ्रेंट यह मैं भी बना रहे हूं यह एक टेवल क्लॉथ है तो मेरे पास जितना भी उन था साड़े उन को एकठा करके और यह चोटा-चोटा डालके आसा टेवल क्लॉथ मैं बना रहे हूं जो कि बहुत खुब्सूरत लगेगा बनने के बाद बहुत खुब्सूरत तो मेरे पास खाली टाइम होता है तो फिर यहां पे तो कोई है नहीं तो मैं ऐसे ही यही सब करते रहते हूं टाइम पास के लिए और फ्रेंड मेरा अभी टाइम हो गया है एक बज रहा है और टूटल काम हो गया है दो फर का चाबल बनाना है सिर्फ मेरे दिवराई यह खाना खाना के लिए तो चाबल बनाना है तो फ्रेंट बने रहे हैं मेरे वीडियो पर मेरे चैनल पर और देखते रहे हैं मेरा वीडियो और लाइक केजिए कॉमेंट केजिए और देखें सारब ऐसी रहता है और फ्रेंड ये इवनिंग का वीडियो है तो इवनिंग में मैं ये दूद बॉयल कर रही थे और थुड़ा सा नास्ते के लिए मैं थुड़ा सा ये पकॉरा चांड रही थे और पकॉरा में रात में खानूंगी और ये रात का खाना का ये हो रहा है तो फ्रेंड आप लोग बने रहे हैं मेरे चैनल पर और देखते रहे हैं मेरा वीडियो और लाइक कीजिए कॉमेंट कीजिए फ्रेंड फ्रामली में सेयर कीजिए और अगर आप लोग मेरे चैनल प और रखेयों आपके ए्ट